बच्चों, हम कक्षा सात की गणित पाठ्य पुस्तक का अध्ययन कर रहे थे, जिसमें आज हम शुरू करने जा रहे हैं चैप्टर एट, जिसका नाम है राशियों की तुलना। बच्चों, इसका हम पार्ट वन शुरू करेंगे आज से। तो बच्चों देखिए पार्ट वन में क्या है, राशियों की तुलना हम किन आधार पर कर सकते हैं। तो बच्चों देखो, सबसे पहले राशियों की तुलना के बारे में कुछ तथ्य दिए हुए हैं। इन तथ्यों को ध्यान से समझना है, इनको समझोगे तभी हम आगे प्रश्नावली में क्वेश्चन हल कर पाएंगे। तो बच्चों देखो, दो राशियों की तुलना करने में दोनों राशियों की इकाइयां समान होनी चाहिए। कोई भी दो राशियां दी हुई है, अगर हमें उनकी तुलना करनी है तो हमें उनकी इकाइयां समान करनी होगी। अगर उनकी इकाइयां समान नहीं है तो हम उनकी तुलना भी नहीं कर सकते हैं। जैसे एक संख्या किलोमीटर की है, दूसरी मीटर की है, तो क्या किलोमीटर और मीटर की तुलना हो सकती है? नहीं हो सकती बच्चों। अगर दोनों किलोमीटर हो या दोनों मीटर हो तभी हम उनकी तुलना कर सकते हैं। जैसे एक किलोग्राम है, एक ग्राम है, तो दोनों को हमें बराबर करना होगा, या तो दोनों को किलोग्राम करना होगा या दोनों को ग्राम करना होगा। अगर दोनों की इकाइयाँ समान होगी तभी हम दोनों की तुलना कर सकते हैं और बता सकते हैं कौन सी राशि छोटी है और कौन सी राशि बड़ी है। ठीक है बच्चों, इकाइयाँ समान होनी चाहिए। और दो राशियों की तुलनाओं को अनुपातों के रूप में भी व्यक्त कर सकते हैं। हमें दो राशियाँ दी हुई है तो हम उनकी तुलना को अनुपात के रूप में बता सकते हैं कि दोनों राशियों का कितना कितना अनुपात है। जैसे कोई संख्या, जैसे दस और पाँच है, एक संग एक राशि दस के है, एक राशि पाँच की है, तो हम लिख सकते हैं दस अनुपात पाँच। जैसे चीनी है, चीनी एक जगह दो किलो है, एक जगह एक किलो है, तो इनका अनुपात क्या हो जाएगा, दो अनुपात एक। जैसे दोनों किलोग्राम है तभी हम इनका अनुपात निकाल सकते हैं। अब आगे देखो बच्चों, राशियों के अनुपात की कोई इकाई नहीं होती है। अगर राशियां दी हुई है और राशियों के तो इकाइयां होती है, लेकिन जब उनका अनुपात निकालते हैं तो उस अनुपात की कोई भी इकाई नहीं होती है। जैसे दो किलोमीटर और तीन किलोमीटर, दो संख्याएं दी हुई है, दो राशियां हैं, एक दो किलोमीटर है और एक तीन किलोमीटर है। अब हमें इनका अनुपात निकालना है, तो अनुपात क्या हो जाएगा, दो अनुपात तीन। लेकिन इस अनुपात के कोई भी इकाई नहीं आएगी, ये केवल ऐसे ही लिखा जाएगा कि दो अनुपात तीन। इकाइयां राशियों की होती है, लेकिन जब उनका अनुपात निकालते हैं तो उनकी इकाइयां हट जाती है, अनुपात के कोई भी इकाई नहीं लगती है। ठीक है बच्चों, समझ में आया सबके क्या क्या? राशियों की तुलना के लिए इकाइयां समान होनी चाहिए, राशियों की तुलना को अनुपात में भी लिख सकते हैं, और तीसरा क्या है कि अनुपात की कोई इकाई नहीं होती है। तीनों बातें समझ में आई सबके? आगे देखो बच्चों, पहला उदाहरण दे रखा है किताब का। पहला उदाहरण क्या है, तीन किलोमीटर व तीन सौ मीटर का अनुपात ज्ञात कीजिए। हमें तीन किलोमीटर व तीन सौ मीटर का अनुपात ज्ञात करना है। तो बच्चों देखो, पहले तो क्या है तीन किलोमीटर, मैं इसको के एम लिख देता हूं, और दूसरा है तीन सौ मीटर।
क्या दोनों का अनुपात निकाल सकते हैं? तो बच्चों सबसे पहले हमने पढ़ा था कि अनुपात के लिए इकाइयां समान होनी चाहिए। इसकी इकाई क्या है? किलोमीटर, और इसकी क्या है? मीटर। तो क्या दोनों की इकाइयां बराबर है? बराबर नहीं है। बच्चों सबसे पहले किलोमीटर को मीटर में बदलेंगे। क्या? किलोमीटर को मीटर में चेंज करेंगे। बच्चों इधर देखो, एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? एक किलोमीटर में होते हैं हजार मीटर। ठीक है, एक किलोमीटर में हजार मीटर होते हैं। तो तीन किलोमीटर में कितने हो जाएंगे? तो इसको लिख देंगे तीन गुणा हजार, तो बराबर कितना आ गया? तीन हजार मीटर। इसकी तीन किलोमीटर को मीटर में चेंज किया तो तीन को हजार से गुणा कर दिया तो कितना आ गया? तीन हजार मीटर, और ये है तीन सौ मीटर। अब इनकी तुलना करनी है, अनुपात निकालना है, तो तीन हजार अनुपात तीन सौ। ठीक है बच्चों, यहां तक समझ में आया सबके? तीन हजार अनुपात तीन सौ। अब जीरो देखो, यहाँ कितनी जीरो है? ये दो, तो इधर की दो जीरो, दोनों तरफ की दो दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगी, यानी हट जाएगी। तो यहाँ क्या बचेगा? तीस अनुपात तीन। ठीक है बच्चों, तीस अनुपात तीन। अब तीस में और तीन में दोनों में किस संख्या का दोनों में बराबर भाग जाता है? तीन का। तीन का भाग तीस में कितनी बार जाता है? दस बार, और तीन में एक बार। तो क्या आ गया? दस अनुपात एक। तो तीन किलोमीटर और तीन सौ मीटर का अनुपात कितना आ गया? दस अनुपात एक। देखो बच्चों, यहाँ क्या किया अपन ने, तीन हजार और तीन सौ था, तो दोनों तरफ जीरो थी, तो जीरो इसमें भी सौ का भाग दिया, इसमें भी सौ का भाग दिया, तो जीरो कैंसिल आउट हो गई। इधर आ गया तीस, इधर आ गया तीन। अब दोनों तरफ तीन का भाग जा रहा है, बराबर संख्या का दोनों तरफ भाग जाना चाहिए, तभी हम उनको सरल अनुपात में लिख सकते हैं। तो तीस को लिखा दस और तीन को लिखा एक, क्योंकि तीस में तीन का दस बार जाता है और तीन में एक बार भाग जाता है। समझ में आया बच्चों सबके? तीन किलोमीटर और तीन सौ मीटर का अनुपात आ गया दस अनुपात एक। आगे देखो बच्चों, आगे है तुल्य अनुपात। तुल्य अनुपात कैसे निकालते हैं कि किन्हीं दो अनुपातों को, दो अनुपात दिए हुए हमें, जैसे दो अनुपात एक और तीन अनुपात एक, तो उनको भिन्नों में बदलकर, भिन्नों में मतलब बटे में लिख देंगे, तुलना करते हैं। यदि भिन्ने समान है तो हम कह सकते हैं कि दिए गए अनुपात भी तुल्य होंगे। तो भिन्नों की तुलना करेंगे, अगर भिन्ने समान है तो हम क्या कहेंगे कि दिए गए अनुपात तुल्य हैं, और भिन्ने समान नहीं है तो दोनों अनुपात तुल्य नहीं है। ठीक है बच्चों, जैसे उदाहरण देखो, क्या दो अनुपात एक अनुपात दो अनुपात दो अनुपात तीन के तुल्य है? पहला है एक अनुपात दो और दूसरा है दो अनुपात तीन, क्या ये एक दूसरे के तुल्य हैं? तो बच्चों देखो, एक अनुपात दो और दूसरा क्या है दो अनुपात तीन। तो इसको सबसे पहले क्या करेंगे, भिन्न के रूप में लिखेंगे। तो इसको लिखेंगे एक बटा दो और इसको दो बटा तीन।
अब अनुपातों की तुलना करने के लिए पहले हर को समान करेंगे। हर मतलब नीचे वाली संख्या है ना, इन दोनों को समान करेंगे। तो दो और तीन का लस्य क्या आता है? छः। तो नीचे छः लाना है, तो दो की जगह छः कैसे आएगा? इसको तीन से ऊपर नीचे गुणा करूंगा। ऊपर नीचे समान संख्या से गुणा करने पर कोई संख्या में फर्क नहीं पड़ता है। तो इसको लिखेंगे एक बटा दो गुणा तीन बटा तीन और इधर दो बटा तीन गुणा दो बटा दो, क्योंकि नीचे दो से गुणा करने पर छः आ रहा है। अब देखो बच्चों तीन बटा तीन मतलब तीन से तीन कट के एक ही आ रहा है, तो एक से गुणा करने पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। इधर भी दो बटा दो से गुणा किया है, तो इधर क्या संख्या आ गई? एक का तीन से गुणा तीन और दो का तीन से गुणा छः, तीन बटा छः, और इधर आ गया चार बटा छः। क्या ये दोनों संख्याएं समान दिख रही है? नीचे हर समान है, तो ऊपर वाली संख्या देखो, इधर तीन है इधर चार है, तो चार वाली संख्या बड़ी है ना, तो इसका मतलब ये वाली संख्या बड़ी है, दोनों भिन्ने तुल्य नहीं है। अगर दोनों का मान समान आता तो हम कहते कि दोनों भिन्ने तुल्य है, लेकिन ये वाली भिन्न बड़ी है इसलिए हम कहेंगे कि दोनों भिन्न तुल्य नहीं है। ठीक है बच्चों, समझ में आया सबके? अगला उदाहरण देखो, क्या दो अनुपात चार तथा तीन अनुपात छह तुल्य है? कौन कौन सी? दो अनुपात चार और तीन अनुपात छह, क्या ये दोनों संख्याएं एक दूसरे के तुल्य है? तो कैसे निकालेंगे? सबसे पहले भिन्नों में बदलेंगे, वही तरीका अपनाएंगे। तो दो अनुपात चार को दो बटा चार और तीन अनुपात छः को तीन बटा छः। अब बच्चों देखो, इनका हर समान नहीं है, तो इनका सबसे पहले हर को समान करेंगे। तो हर को समान करने के लिए देखो चार और छः का लय से क्या आता है? लघुत्तम समावर्त्य आता है बारह। क्या आता है? बारह। तो नीचे दोनों तरफ बारह करेंगे, तो इसको किससे गुणा करूं? चार को बारह लाने के लिए तीन से गुणा करना पड़ेगा। तो दो बटा चार गुणा तीन बटा तीन, और इधर छः को बारह करने के लिए दो से गुणा करना पड़ेगा, तो तीन बटा छः गुणा दो बटा दो, तो ये क्या आ गया? छः बटा बारह, और इधर आ गया छः बटा बारह। तो क्या दोनों भिन्ने बराबर आ रही है? तो हाँ बच्चों, इधर भी छः बटा बारह है और इधर भी छः बटा बारह है। जब दोनों भिन्ने बराबर आ गई तो हम क्या कहेंगे कि ये अनुपात तुल्य है। दो अनुपात चार और तीन अनुपात छः दोनों एक दूसरे के तुल्य है। देखो बच्चों, आज हमने राशियों की तुलना करना सीखा, उनके भिन्नों में बदलकर उनके हर समान किए, और हर समान करने के बाद उनका ऊपर का वाला अंश देखते हैं, अगर बराबर है तो दोनों भिन्ने तुल्य है और बराबर नहीं है तो दोनों भिन्ने तुल्य नहीं है। देखो बच्चों, आज मैंने पढ़ाया वो आपको अच्छे से समझ में आया। इसको कॉपी में नोट डाउन भी करना है और इसको अच्छे से समझना है। अब बच्चों, अगर कोई कंफ्यूजन हो रहा है तो आप वीडियो को शुरू से दोबारा देख सकते हैं। अगले पार्ट में हम पढ़ेंगे प्रश्नावली आठ पॉइंट एक के उदाहरण। Thank you.